नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है University India और मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। जैसा आप सभी जानते हैं, हम देश विदेश की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, उनके कोर्सेज को एक्सप्लोर एंड रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं arunodaya university के बारे में। arunodaya university जो कि अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, ITANAgar में स्थित है University. इसके बारे में सब कुछ बताएंगे आज अपनी इस वीडियो में कि University के पास क्या-क्या अप्रूवल्स हैं, क्या-क्या अप्रूवल्स कब मिले हैं, University कब अस्तित्व में आई है, University का UGC का लेटर कब मिला है और साथ ही बहुत कुछ क्या है नोटिस जो University की साइट पर डला हुआ है और जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं University की साइट पर, क्या उन पर आप कॉन्टैक्ट करेंगे तो क्या कॉन्टैक्ट हो पाएगा। इन सब की जानकारी लेने के लिए बने रहिए हमारी इस वीडियो के साथ। arunodaya university को जानने से पहले सबसे पहले आप जानिए एड्रेस University का, University कहां पर स्थित है। हालांकि अरुणाचल प्रदेश में और भी कई सारी यूनिवर्सिटीज हैं, बट कई दिनों से arunodaya university के बारे में क्योंकि आपके हमारे पास मैसेज आ रहे थे तो हमने सोचा कि इस पर एक वीडियो बनाएं। University का जो एड्रेस है arunodaya university, Lekhi village, Naharlagun, Itanagar district, Papum Pare, Arunachal Pradesh, उसका कोड लिखा हुआ है साथ में, और University के जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स में है वहां पर एक नंबर डाला हुआ है, साथ में एक मेल आईडी डली हुई है। कॉन्टैक्ट नंबर जो कि जल्दी से कभी लगता नहीं और लगता भी है तो आईवीआर पर जाता है और सारी इंफॉर्मेशन इजीली नहीं मिलती है। साथ में University के बारे में समझिए, रिकॉग्निशंस के बारे में, University के पास क्या-क्या रिकॉग्निशंस हैं। बट पहले समझिए UGC को। किसी भी University को बनने के बाद में काम करने से पहले UGC का अप्रूवल का होना जरूरी है। University अपनी साइट पर बताती है Arunodaya University is included in the list of universities maintained by the University Grant Commission under section 2F of the UGC Act. UGC का जो एक्ट है 1956 का, इसके ऊपर डिटेल्ड हमने एक वीडियो बनाई है। जो लोग नए हैं हमारे इस चैनल पर जाकर उस वीडियो को जरूर देख लें ताकि UGC कब बना था, कब अस्तित्व में आया, उसके बारे में आप पूरी जानकारी ले सकें। साथ में लिखा हुआ है 2F, जितनी भी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज बनती हैं वो सेक्शन 2F के अंडर बनती हैं और जो मार्कशीट्स ये लोग दे सकते हैं स्टूडेंट्स को उसका सेक्शन है 22। अब थोड़ा आगे बताता हूं इसके बारे में। Arunodaya University is empowered to award degree as specified by the UGC under section 22, जो मैंने बताया था अभी, of the UGC Act 1956 के तहत। University, जितनी भी यूनिवर्सिटीज होती हैं सभी के पास अप्रूवल होता है कि वो सर्टिफिकेट, डिग्री, डिप्लोमा या फिर रिसर्च के ऊपर जो डिग्रीज अवार्ड की उनके पास अथॉरिटी है। उसी के अंदर आता है प्री कोर्सेज। प्री कोर्सेज के बारे में हालांकि हमने कई आरटीआई लगाई, आप लोग बताने की कोशिश की, बताया भी कौन University कैसे कैसे ऑथराइज्ड है अपने ये कोर्सेज को देने की। बट थोड़ा सा और आप समझिए इस University के बारे में जो साइट पर लिखा है इस University ने। University Grant Commission UGC statutory body of the government of India established for the coordination, determination and the maintenance of the standard of the UGC education in India. मतलब कि University जो है सारे स्टैंडर्ड्स को फॉलो करती है, मेंटेन करती है जो UGC बोलती है। दोस्तों आपको पता होगा अभी कुछ टाइम पहले जब हमने एक वीडियो बनाई थी, 5 यूनिवर्सिटीज को एक स्टेट गवर्नमेंट ने एक लेटर दिया था कि वो लोग अपना स्टैंडर्ड मेंटेन नहीं करते हैं और कई जगह वीडियोस भी गलत बनी कि वो FAKE UNIVERSITIES है, जबकि वो FAKE UNIVERSITIES नहीं थी। ऐसी हमने जो वीडियो बनाई थी उस वीडियो के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए हमें कमेंट बॉक्स में बताना, तो हम उसका जो लिंक है आपको प्रोवाइड कर देंगे, वहां जाकर भी University के बारे में आप काफ़ी इंफॉर्मेशन आप ले सकते हैं। University क्या-क्या कोर्सेज प्रोवाइड करती है arunodaya university, उसके बारे में आप समझिए। University के पास है arts and social sciences, commerce and management में आ गया आपका बीकॉम, एमकॉम या फिर मैनेजमेंट के जो कोर्सेज हैं लाइक एमबीए, साइंसेज में आ गया बीएससी, एमएससी कोर्सेज आ गए। इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी मतलब कि बीटेक, एमटेक University, एआईसीटी का अप्रूवल है कि नहीं वो तो अप्रूवल के मैं अभी जो बताऊंगा तो उसके बारे में डिटेल में बताऊंगा आपको मैं। Legal स्टडीज मतलब कि University के पास एलएलबी, बीसीआई का अप्रूवल है, diploma certificate courses, PG diploma courses, certificate courses and research. Research मतलब पीएचडी। मैक्सिमम University जितने भी UGC से रिकॉग्नाइज्ड हैं सभी University रिसर्च करवा सकती हैं, पीएचडी करवा सकती हैं, University को इस चीज का अप्रूवल होता है। University के पास अप्रूवल्स क्या क्या हैं? University UGC रिकॉग्नाइज्ड जैसा मैंने आपको बताया, बट उससे पहले बेहतर है कि मैं आपको बता पाऊं कि UGC की जो साइट है उस पर क्या मेंशन है। जैसे ही आप UGC की साइट पर जाएंगे, वहां जाएंगे स्टेट प्राइवेट University, उसमें जाते हैं अरुणाचल, और अरुणाचल प्रदेश में जाकर थर्ड नंबर पर थर्ड नंबर पर आता है arunodaya university का नाम। मतलब कि 21/10/2014 को University ने गजट पास किया, University ने प्रपोजल अपना दिया और University के पास जो इंफॉर्मेशन है या फिर जो University की इंस्पेक्शन जो कमेटी होती है उसका भी इसका आंसर नहीं आया है University पर, पांच साल में हालांकि वो आ जाता है। बाकी ज्यादा जानकारी के लिए आप UGC की साइट पर जाएंगे, थर्ड नंबर मैंने आपको बताया, वहां देखेंगे ज्यादातर इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी इस University के बारे में। University जो बोलती है कि हमारे पास क्या क्या अप्रूवल्स है, रिकॉग्निशंस हैं, UGC जो मैंने आपको बताया, साथ में स्टेट का एनओसी, कोई भी University चलने से पहले स्टेट का एनओसी लेती है, वो University के पास है। University का एक्ट, एक्ट आप जाके University की साइट पर देख सकते हो, रिकॉग्निशंस की जो अप्रूवल्स की जो University की लिस्ट बनाया हुआ है उसके अंदर जाकर बार काउंसिल बीसीआई का University के पास अप्रूवल है। डिटेल में जानकारी के लिए, एलएलबी के लिए, रिसर्च के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं ताकि डिटेल पर एक वीडियो बना सकें। अगर इसी में इंक्लूड करेंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। साथ में University के पास एआईसीटी का अप्रूवल है, साथ में University के पास एआईयू का अप्रूवल है, एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज। जितने भी अब्रॉड के स्टूडेंट्स आते हैं ज्यादातर इस लिस्ट को वो जरूर देखते हैं इंडिया में आने से पहले। ऐसे University के पास और भी कुछ अप्रूवल्स हैं, बट ज्यादा बेहतर होगा पहले आप नोटिस को पढ़िए। University की साइट पे आप जाएंगे तो वहां पर नोटिस का एक कॉलम बना हुआ है, जिस नोटिस के कॉलम में साफ-साफ लिखा हुआ है the general public is hereby cautioned that the university does not have any off campus study centre. जैसा मैंने आपको बताया था कि जो जजमेंट आया था 2005 का, वो आया था professor Yashpal versus state of Chhattisgarh का, जिसके अंदर की कोई भी University ऑफ कैंपस अपना सेंटर नहीं बना सकती है।
arunodaya university के काफी लोगों ने हमें मार्कशीट्स भेजी थी वेरिफिकेशन कराने के लिए। तो arunodaya university की जो आपके पास जो मार्कशीट्स हैं आपने कैसे ली हैं या किस तरह से आपने उसका प्रोसेस फॉलो किया था, University साफ साफ नोटिस से बोलती है हमारा कोई भी ऑफ कैंपस सेंटर नहीं है और कोई ऐसा बोलता है तो गलत बोलता है। साथ में ही ये University वार्न भी करती है स्टूडेंट्स को, if any person student enrolling through any such off campus study centre he she shall be doing at their own risk at consequences, the university shall be no way liable for such misdeeds. मतलब कि अगर कोई भी एडमिशन लेता है, कोई भी आपको बहकाता है मैं एडमिशन करवा दूंगा या मेरा ऑथराइज सेंटर है, तो वो गलत बोलता है। University ने ऑफिशियली अपने नोटिस में University की वेबसाइट पर जाकर अगर आप निकालेंगे तो आपको इजीली लेटर आपको मिल जाएगा कि University ने क्या नोटिफिकेशन दिया है। दोस्तों arunodaya university के बारे में मैं उम्मीद करता हूं थोड़ी डिटेल्स जो मैंने आपको दी हैं आपको समझ आई होंगी। University के पास अप्रूवल्स हैं, University UGC लिस्टेड है, आप फेक तो इस University को बिल्कुल नहीं बोल सकते। कई लोग हमसे ऐसा क्वेश्चन पूछ लेते हैं, University लिस्टेड है, University को क्या रैंकिंग देंगे वो डिपेंड आप पर करता है। University जाइए, विजिट कीजिए, देखिए University को, सब कुछ ठीक लगे तो ही एडमिशन लें किसी भी University में, ऐसे ही एडमिशन ना लें, अपने विवेक से काम लें। और ज़्यादा जानकारी के लिए हमें आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हमें व्हाट्सएप पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं और हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आज का हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो आज का वीडियो तो हमारे चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि इसी तरह की educational videos हम आपके लेकर आ सकें सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारी वीडियो के साथ बने रहने के लिए।